हेलो हाई सागत है आप लोगों का ग्रीन आर्ट बॉक्स चैनल में तो आज मैं दिखाने वाली हूँ मेरे टेवर पे जो जो चीज रखा हुआ है जो कि मैंने लॉक डाउन पे बनाया है चलिए देखते हैं तो सबसे पहले आता है यह सिंचेन काटवन बाला पेंट स्टैन जो कि मैंने हॉली के डबबे को काट के बनाई थी और यह बटल को काट के अलफबेट्स बाला एक पेंट स्टैन मैंने बनाई है जो कि बहुत ही औरडिनरी है बहुत ही सिंपल है अब ये एक कैन का डबा है जिसको काटके मैंने एक पेंस्टेंड बनाई है असल में मैंना जो भी कश्रा देखती हूँ उससे कुछ न कुछ ऐसे बना के टेबिल पे सजा देती हूँ अब इसके बाद आता है ये चाय की कब जो कि मिट्टी से बना हुआ है और इसको मैंने अपना ब्रास्टेंड बनाया है गुमा के दिखा देती हूँ थोड़ा सा अब आता है खाली एक्रिली कलर का डबा जिससे मैंने बहुत सारी इमोजिस बनाया हुआ है और इसके वीडियो मैंने चैनल पे पहले से डाला हुआ है अब आता है बीशिलारी का स्टडा बॉटल ये सारे भॉटल हमने बिद्र शेया ने चैनल लिया था तो ये दिखने में बहुत कीट लगए इससुन करने को लुड़ा सा डिकारिशन करने थैसे बॉटली को आँप धीया कुछ आइस पारिल कि कॉलक्स ऍप लेगान बारा बीयर वाला ग्लाज बटल है इसमें आपसकते एक वीफ चुंहीवन पेंट किया है जो posição ऑट धुक फेटट जो यह सब क 104 स्टै उसमें तुरिया ग्रीम और यलों काम बनीशन में अब हमेसारिने कि इसम्क ज्थ्ला खो Monsieur उडाफ किया है किया हैि तीसरा इसमें मैंने एक मंडाला आर्ट की है जो कि मैंने डॉट से बनाया हुआ है बहुत ही सिंपल है और दिखने में भी अच्छा है अब आता है बहुत सारे फूलो बाला और इंचिक्स बाला एक बाता नहीं मैंने तब यहां पे बटरफ्राइ क्यों इंक्लूड नहीं की थी तो अब देख सकते हैं कुछ सुखा हुआ पीर का कुछ लख रिया मैंने यलो कलर पेंट करकी इसके उपर ऐसे लगा दिया है जो कि बहुत ही मतलब कॉमिनेशन बहुत ही अच्छा लग़ा है यह असल में चोटा फ्लावर का प्लैंट था जो कि अनफॉर्चुनेटली इसका ड मुझे रेगुलर चेंज करना पड़ता है नहीं तो यह प्लैंट खड़ाब हो जाएगा तो यह था मेरा कुछ बटलाट की कलेक्शन और इन सारे बटल के अलावा भी मैंने कुछ और भी बटल पेंट की थी जिसके फोटो वस मेरे पास अबलेबल है वीडियो मैं नहीं बन स्क्राइब करें और कौन सा क्रैप्ट आपको ज्यादा अच्छा लगा वो भी नीचे कॉमेंट पर बता सकते हैं तो अभी के लिए इतना ही मिलते है नेक्स्ट वीडियो पे बाई बाई